हमें सेहत पर मेल आया नंदन का जैपुर के रहने वाले हैं उनकी मम्मी की उम्रे 49 साल है पिछले साल दिसंबर में उनके सिर में तेज दर्द उठा था पहलो उन्होंने फार्मसी से लेकर दवाई खाई पर उसका कोई भी असर नहीं हुआ जब दर्द लगातार चौथे दिन तक रहा तो नहोंने डॉक्टर को दिखाया डॉक्टर ने कुछ दवाईयां दी पर उनसे भी आराम नहीं मिला कुछ हफतो बाद नंदन की मम्मी को दोरे पढ़ने लगे घर वालों ने उन्हें एक नए डॉक्टर को दिखाया उन्हें कुछ और लक्षन भी महसूस हो रहे इसके बारे में सही जानकारी लोगों को दे ब्रेंट यूमर क्या होता है? क्या ये हमेशा कैंसर ही है? ये क्यों हो जाता है? इसके लक्षन क्या है? और इलाज ये सब एक्सपर्ट से बात करके बताएं The International Association of Cancer Registries के मताबिक हिंदुस्तान में हर साल 28,000 से ज्यादा लोगों को ब्रेंट यूमर रिपोर्ट होता है वही 24,000 लोगों की हर साल मौत हो जाती है ब्रेंट यूमर एक सीरिस कंडिशन है और अगर ये सही समय पर पकड़ में ना आए और सही समय पर इसका इलाज ना शुरू हुआ तो ये जान लेवा है तो सबसे पहले जानते हैं कि ब्रेंट यूमर क्या होता है? यूमर का अर्थ होता है गठान दिमाग में होने वाली किसी भी गठान को इसलिए ब्रेन ट्यूमर कहते हैं अब ये ब्रेन ट्यूमर चाहे कैंसर वाला हो या बिना कैंसर का हम किसी भी गठान को ब्रेन ट्यूमर बोलेंगे यह ट्यूमर किसी भी उम्र में हो सकते हैं चाहे छोटा बच्चा हो, जवान हो या व्रद्व्यक्ति हो, चाहे मर्द हो या औरत हो, किसी को भी यह ट्यूमर हो सकते हैं. ब्रेन ट्यूमर आम तोर पर दो किसम के होते हैं, Cancer वाली Tumor, और Non Cancerous Tumor, जिसको की certified Benign Tumor, भी बोलते हैं. जो Non Cancerous Tumor होते हैं, वो generally Brain के बाहर पैदा होते हैं. Brain के अंदर जुटे भी Tumor होते हैं, वो Cancerous Tumor होते हैं. जो Brain के बाहर Tumor पैदा होते हैं, सबसे Common Manigeomar होता है, दूसरा Acoustic Tumor होता है. प्राइमरी कैंसर हो सकते हैं, जो मतलब कि बेन के सेल से ही उत्पन होते हैं, या मेटस्टेसिस होती हैं, जो कि शरीर में और कहीं कैंसर हो, वो फैल के दिमाग में चला जाएं. इस किसम के कैंसर दिमाग में कई जगे पर भी हो सकते हैं, कई बार किसी-किसी मरीज में 30-40-40 ट ट्यूमर हो गया बट ये सब धारना गलत है ब्रेंट ट्यूमर का जनरली स्पीकिंग कोई कारण नहीं होता बहुत रेर केसिस के अंदर किसी को बच्पन में रिडियेशन मिला हो दिमाग को तो उसके कारण आगे जाके ट्यूमर हो सकते हैं पर ये बहुत ही एक रेर कारण है अधिकतर लोगों में कोई कारण नहीं होता और ये ट्यूमर अपने आप पैदा हो जाते हैं चाहे वो कैंसर वाले हो या बिदा कैंसर के तो किसी को भी अगर दर्द लगाता है, काफी दिनों तक बना रहे हैं, तब उसको किसी डॉक्टर से संपर्ख करना चाहिए दर्द के साथ में खास्तावर से अगर उल्टी हो रही हो, डबल दिखने लगे, या पैरिलिसिस हो जाए, या मिलगी का दोरा पड़े ये सब चीजें ब्रेन ट्यूमर के लक्षन है, कुछ-कुछ अलग-अलग ट्यूमर के अंदर, जैसे कि एकोस्टिक ट्यूमर है, जो कि कान की सुनने वाली नर्सियराइज होता है, उसके अंदर उस कान से सुनना कम हो जाएगा, इसी प्रकार ब्रेन ट्यूमर दिमाग में किस हिस्से में पैदा हो रहा है, उसके कारण लक्षन अलग हो सकते हैं, अगर दिमाग के ताकत वाले हिस्से में ट्यूमर है, तो आदमी को प्रेलिसिस हो सकती है, अगर आग की रोशनी की नस्के पास में है, तो उसको आग से दिखना कम हो सकता है, कभी-कभी कोई ट्यूमर द तभी चलेगा जबकि या तो कोई लक्षण होंगे या फिर कभी किसी और कारेंट से उसका CT स्कैन या एमा रही हो जैसे कई बार लोगों को चोट लग जाती है उसके कारेंट CT स्कैन होता है तो उसके अंदर गलती से टूमर बिल जाता है ब्रेंट यूमर का नाम सुनके लोगों के मन में दहशत आ जाती है और बहुत लोगों को लगता है कि ये जिन्दगी का अंत है बट ये सच बात नहीं है बहुत से ब्रेंट यूमर का एलास अक्सेश सुली संभा हुए और कई यूमर पिलकुल हमेशा के लिए कंप्रीटली क्यों हो जाते है जैसा मैंने बताया कि cancerous tumor हो सकते हैं non cancerous हो सकते हैं दोरों का एलास अलग अलग तरहे का होता है जैसे डॉक्टर सहाब ने बताया ब्रेंट यूमर का पता CT scan और MRI से चलता है इसलिए डॉक्टर के बताय के लक्षन दिखने पर ये टेस्ट जरूर करवाई जितना जल्दी ट्यूमर पगड़ में आ जाएगा उतना ही जल्दी इसका इलाज भी शुरू हो सकता है और जान बच सकती है क्योंकि ट्यूमर का इलाज कई केसिस में मुम्किन है हालाकि ट्यूमर जरूरी नहीं है कि कैंसर ही हो पर ये जाच में साफ होता है इसलिए सही समय पर टेस्ट जरूर करवाए अब बढ़ते हैं सेहत के अगले सेग्मेंट की तरफ आपको बता है टीवी आपकी हड़ियों में भी हो सकता है इसके बारे में हमें और बताया डॉक्टर दिनेश ने बोन टीवी बैक्टीरिया से होने वाली बिमारी है जो माइको बैक्टीरियम ट्यूबो क्लोसस नाम के बैक्टीरिया से होती है ये बैक्टीरिया किसी अक्टिव टीवी के मरीज के शरीर से हवा और air droplet के जरीए शरीर के अंदर घुसता है ये आपके फेपणों पर ज्यादा तर असर करता है अगर आपके immunity अच्छी है और ये bacteria वहाँ पर infection नहीं कर पाता तो ये खून के जरीए शरीर के बाकी हिस्सों तक पहुचता है जैसे पेट और हड़ियां हड़ियों में ये सबसे ज्यादा read की हड़िय में पहुचता है वहाँ पर active infection होने की संभावना ज्यादा होती है इसके अलावा hip joint और knee joint यानि आपके जोडों में bone TB होने के ज्यादा chances होते हैं TB का infection होने का प्रमुक कारण है कि अगर आपके आसपास किसी को TB का active infection है तो उनसे आपको हो सकता है दूसरा कारण है शरीर की low immunity low immunity होने के कई कारण हो सकते हैं जैसे अगर आपके शरीर में लंबे समय से कोई infection है आपको liver या फिर kidney की कोई बिमारी है जिसके लिए लंबे समय से आपकी दवाईयां चल रही है cancer है और उसके लिए कीमो थेर भी जल रही है इन हलातों में शरीर की immunity low रहती है ऐसे में शरीर के अंदर TB का infection active रहने की समभावना बढ़ जाती है smoking या शराब से भी low immunity होती है जिससे TB का active infection हो सकता है bone TB का सबसे 60 हिलाज है anticox treatment इसमें TB की मोख्य दवाईयों का 6-18 महिनों तक का course होता है अगर 3-4 महिने के बाद लगता है कि लक्षन ठीक होने लगे हैं और दवाईयां बंद कर दी जाती हैं तो TB का bacteria पूरी तरहां से शरीर में मरता नहीं है अगर bone TB काफी advanced stage में है जिससे हड़ियों का आकार बदल रहा है लगवा मार गया है तो इस stage में operation की जरूरत पड़ती है पर ज्यादतर मरीजों में anticox treatment लेने से TB का infection पूरी तरहां से खतम हो सकता है समझे अब बारिये सेहत के आखरी segment की खुरा एक जखकास सी health tip जैसे जानते हैं कालमेक जड़ी बूटी लेने के फाइदे कालमेक एक बहुत ही पुरानी जड़ी बूटी है जिसका सेवन करने से बहुत ज्यादा फाइदे मिल सकते हैं इसके बारे में हमें और बताया celebrity nutritionist शिखाश शर्माने शिखाश का कहना है कि कालमेक का सबसे बड़ा फाइदा है कि हमारे वजन को कम करने में बहुत मददगार होता है क्योंकि यह हमारे metabolism को बढ़ाता है और fat burn करने में help करता है इसके अलावा कालमेक diabetes में बहुत ज़्यादा फाइदे मंद है इसमें काफी ज्यादा मात्रा में आंटी आक्सिडंस पाई जाते हैं तो ये इम्यूनिटी बढ़ाने में भी मदद करता है कुछ लोगों को खासी दुकाम बहुत होता है या फिर चेहरे पर फुनसिया जाईया होती है तो कालमेग इसमें भी मदद करता है इसके अलावा लिवर की प्रॉब्लम होने पर भी ये काफी फाइदे मंद है अब फाइदे तो हमने आपको गिनवा दी है पर इसका इस्तमाल कैसे करना है आप चाहें तो कालमेग पाउडर को गरम पानी के साथ ले सकते हैं वैसे हमेशा गुनगुरे पानी की जरूरत नहीं ह आप चाहें तो नॉर्मल पानी में भी से ले सकते हैं चाही कॉफी में भी 2-4 चुटकी डाल कर इस्तमाल कर सकते हैं आज सिहत में इतना ही अगर आप एक डॉक्टर है हमसे कुछ शेर करना चाहते हैं तो जो इमेल आइडी इस वक्त आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रही है उस पर हमें एक मेल भेज दीजे ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करिए यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दीजे ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अप्लोड करें तो उसका नोडिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे शुक्रिया